मध्यप्रदेश विधान सभा चुनाव में मिली जीत को अब कॉंग्रिस लोग सभा चुनाव में भी भुनाना चाहती है इसलिए पार्टी ने अभी से उसकी तैयारी भी शुरू कर दी है इसी कड़ी में कॉंग्रिस के कुछ पार्शदों ने भुपाल लोग सभा सीट पर जीत का फॉर्मूला निकाला है दरसल आगामी आमचुनाव के मैदान में बॉलेवड अभी नेतरी और भुपाल की बहु करीना कपूर खान को उतारने की कोशिशे इन दिनों जोरो पर चल रही है कॉंग्रिस के कुछ पार्शदों की मांग है कि भुपाल संसद्य सीट से किसी नेता को नहीं बल्की बॉलेवड अभी नेतरी करीना कपूर खान को टिकेट दिया जाए दरसल कॉम्रेस पाश्रदों का कहना है कि भूपाल संसद्य सीट पर कई साल से बीजेपी का एक छत्र राच चल रहा है और भूपाल बीजेपी का मजबूत किला बनता जा रहा है जिसे ढहाने के लिए करीना कपूर खान मुफीद उमीदवार रहेंगी कहा जा रहा है कि 40 साल से भूपाल सीट हार रही कॉंग्रिस को करीना कपूर खान चुनाव जिता सकती है क्योंकि युवाओं में करीना कपूर खान की अच्छी फैन पॉलोइंग है गौर तलब है कि करीना के ससर और पूर्वर क्रिकेटर मनसूर अली खान पतोदी कॉंग्रिस के तरफ से भूपाल से लोगसभा चुनाव लड़ चुके हैं जिसमें उन्हें हार कमू देखना पड़ा था महीं पार्षितों ने कहा है कि इस मांग को लेकर वे जल्ड ही मुख्यमंत्री कमलनाथ से भी मुलाकात करेंगे दूसरे तरफ कॉंग्रिस पार्षितों की मांग पर बीजेपी ने तंच कसा है और कहा है कि कॉंग्रिस के पास अपनेता नहीं बचे इसलिए अभिनेता के सहारे चुनाव लगना चाह रहे है विसे देखा जाये तो करीना कपूर खान और राहूल गांधी का पुराना रिष्टा रहा है कई दफा करीना राहूल गांधी को पसंद करने की बाद भी सरयाम कबूल कर चुकी है बागी खबरों के लिए देखते रही है नवभारा टुडे नवभारा टुडे की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को करें लाइक, सब्सक्राइब and don't forget to hit the bell icon